नमस्कार, कक्षा आठ एक्सरसाइज तीन पॉइंट एक का सातवां प्रश्न है। इसमें हमें x plus y plus z ज्ञात करना है। देखिए बच्चों, ये हमारे पास एक आकृति है, आप देख रहे हैं यहाँ पर ये है x जो बाह्य कोण है, यहाँ पर ये है z जो बाह्य कोण है और यहाँ पर y जो बाह्य कोण है। यहाँ अंदर वाला कोण दिया गया है नब्बे डिग्री, यहाँ दिया गया है तीस डिग्री, लेकिन अंदर वाला कोण यहाँ नहीं दिया गया है। सबसे पहले मैं इसको मार्क कर लेता हूँ ए। ए हमें निकालना है अभी, हम सबसे पहले ए ही निकालेंगे। देखिए कैसे, इस त्रिभुज को देखिए, इस त्रिभुज में तीनों कोणों का योग कितना होगा बेटा? 180 डिग्री। त्रिभुज के तीनों कोणों का जोड़ 180 होता है। इसका मतलब 90 degree plus 30 degree plus A, ये किसके बराबर होगा? 180 डिग्री के। 90 और 30 होता है 120, तो 120 ए के साथ प्लस हो रहा है, उधर जाके हो जाएगा माइनस। तो 120 में से एक, 180 में से 120 माइनस कर दो तो कितना आ गया? 60 डिग्री। इसका मतलब ए आ गया 60 डिग्री। तो ये कोण है 60 डिग्री, इसको याद रखिएगा। अब हमें पहले निकालना है x, y और z, फिर इन तीनों को प्लस करेंगे। देखो x कैसे निकलेगा। यह एक सीधी रेखा है, सीधी रेखा पर टोटल एंगल कितना होता है? 180 डिग्री का होता है। कितना होता है? 180 डिग्री का। इसका मतलब 90 प्लस x बराबर होगा 180 डिग्री के। x किसके बराबर आ जाएगा? 180 डिग्री। 90 यहाँ x के साथ प्लस हो रहा है, उधर जाके हो जाएगा माइनस, तो 180 में से 90 माइनस कर दिया तो आ गया 90 डिग्री। इसका मतलब x की वैल्यू आ गई 90 डिग्री। इसी प्रकार से यहाँ देखिए, यह भी सीधी रेखा है, ये रैखिक युग्म बन रहा है सीधी रेखा पर, तो इन दोनों का जो जोड़ होगा वह 180 होगा, क्योंकि यह टोटल एंगल 180 है। तो z किसके बराबर होगा? 180 में से 30 को माइनस कर दो। Z किसके बराबर होगा? 180 में से 30 को माइनस कर दो। 180 में से 30 माइनस किया 150 डिग्री। इसी प्रकार से देखिए, यहाँ देखिए, मैंने कागज़ थोड़ा सा टेढ़ा किया आपको समझाने के लिए। ये सीधी रेखा देखिए, ये सीधी रेखा है, इस पर ये कोण है y, ये कोण है a, इन दोनों का जोड़ कितना होगा? 180। A हमने अभी निकाला था 60 डिग्री, इसका मतलब इन दोनों को जोड़ के 180 आएगा। 180 में से 60 माइनस कर देंगे तो y आ जाएगा। ठीक है, तो y किसके बराबर होगा? 180 डिग्री में से यह a माइनस कर दो, a 60 के बराबर है यानी 60 माइनस कर दो, तो y किसके बराबर आ गया? 180 में से 60 माइनस करो तो हमारे पास आ गया 120 डिग्री। अब हमें निकालना है x plus y plus z, यही हमें क्वेश्चन में बोला है, x plus y plus z ज्ञात कीजिए। ठीक है बच्चों, तो हम लिखते हैं x plus y plus z। देखो x कितना आया है 90 डिग्री, y कितना आया है 150 डिग्री, सॉरी 120 डिग्री, और z कितना आया है एक, 150 डिग्री। तो इन तीनों को प्लस कर दो, 90 में 120 प्लस कर दो, 120 और 90 होगा 210, 210 में 150 प्लस कर दो तो वो होगा 360। यदि आपको डायरेक्टली ना करना है तो आप एक के नीचे एक लिखकर भी इनको प्लस करके देख सकते हैं। इन तीनों को जमा करके 360 डिग्री आएगा। तो हमें निकालना था x plus y plus z, और यह जो है हमारे पास किसके बराबर आ गया है, 360 डिग्री के बराबर आ गया है। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छे से समझ आया होगा। किसी भी स्टेप से ना समझ आया हो तो दोबारा पीछे जाइए और वीडियो को दोबारा देख लीजिए। यदि आपको हमारी यह मेहनत या वीडियो पसंद आया हो या क्वेश्चन अच्छे से समझ आया हो तो कृपया हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा ताकि आप बाकी के प्रश्न भी देख पाओ। इस प्रश्न का बी भाग देखने के लिए आप अगला वीडियो देख सकते हैं। धन्यवाद।